Hello everyone, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे t test के बारे में। सबसे पहले देखिए कि उनकी हिस्ट्री एक बार देख लेंगे। t test को बताए थे डब्ल्यू एस गॉसेट ने बताए थे। उन्होंने उनके जो पब्लिकेशंस था उनको स्टूडेंट के नाम पे दिए थे, ठीक है, मतलब कि नाम ही स्टूडेंट था, ठीक है। क्यों? क्योंकि उन्होंने जिस कंपनी के अंदर काम कर रहे थे वहाँ पर हर एक जो एम्प्लॉय होते हैं वो अपनी पब्लिकेशंस को अपनी नाम पे पब्लिश नहीं कर सकते थे, ये उनकी रूल था। तो इसलिए उनका जो पब्लिकेशंस था उन्होंने एक नाम दे दिया कि स्टूडेंट, इसलिए नॉर्मल t test को भी हम student t test जानते हैं, ठीक है। हिस्ट्री आपको क्लियर हो गया। फिर हम देखेंगे student t test आप कहाँ पर यूज करोगे, जहाँ पर सैंपल साइज जो होता है थर्टी से लेस रहता है, हम वहाँ पर student t test use करेंगे। यहाँ पर जो वेरिएबल की डिस्ट्रीब्यूशंस रहता है, यानी कि जो सैंपल की मान लीजिए जितने भी सैंपल्स है, यदि आप उसको ग्राफिकली रिप्रेजेंट करने की कोशिश करोगे तो आपको इस तरीके से बेल शेप कर्व आएगा, ठीक है। नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन जैसे रहता है, मतलब कि लेस सैंपल से फिर ज़्यादा सैंपल होगा, फिर ज़्यादा से फिर क्या होगा, मतलब उनकी जो मीन जो निकालोगे वो बीचों बीच रहेगा, ठीक है। अच्छा, student t test को हम t distribution bell shape curve होता है, ये थोड़ा आप ध्यान दीजिए, कभी कभी एमसीक्यू के अंदर पूछ देता है। देखिए यदि सैंपल साइज एन थर्टी हमने लिया है, तो in in case of N thirty, तो यहाँ पे देखिए मीन यहाँ पे आ रहा है, ठीक है, मीन यहाँ पर आ रहा है। मान लीजिए ये एक्स एक्सिस है और ये आपकी वाई एक्सिस है, ठीक है। अच्छा, तो यहाँ पे मीन आ रहा है, मीन सभी का वही आएगा, लेकिन सैंपल साइज के ऊपर डिपेंड कर रहा है, तो इतना ऊंचाई पर है मिडिल वाला। और उनकी टेल को आप देखिए तो यहाँ पर है, ये जो टेल है इस तरीके से चलता चला जाएगा, ऐसा नहीं है कि वो एक्स एक्सिस के साथ मिक्स होगा, नहीं, पैरेलली चलता चला जाएगा इस तरीके से। जब आपने सैंपल साइज ट्वेंटी लिया है, ट्वेंटी के केस में देखिए सैंपल साइज जब आप ट्वेंटी ले रही हो तो इस केस में देखिए मीन तो यहीं पे आ रहा है, लेकिन जो पीक वैल्यू है तो यहाँ पर है, और उनकी जो टेल है यहाँ से ऊपर है, ठीक है, थर्टी से ऊपर है। फिर उनकी जब हम बात करेंगे एन टेन की, मतलब कि आप जब वैल्यू नंबर ऑफ आइटम्स अपने टेन लिया है तो पिक उससे ऊपर, टेल वाला हिस्सा उससे ऊपर है, लेकिन मिडिल वाला पिक थोड़ा नीचे आ गया। यानी कि मान लीजिए आपको जीरो आप जब लोगे तो इस तरीके से फ्लैट वैल्यू आएगा, ये तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, मतलब कि टेल से एक्स एक्स एक्सिस से टेल के डिस्टेंस बहुत ज़्यादा हो जाएगा और ये फ्लैट आएगा। तो ये कर्व इसलिए बता रही हूँ, मान लीजिए आपको पूछ देगा कि वैल्यू हम थर्टी से ज़्यादा क्यों नहीं ले रहे हैं, क्यों? क्योंकि यहाँ पर क्या होगा, थर्टी से ज़्यादा हम लेंगे तो ये एक्स एक्सिस के साथ टकराएगा टेल, तो इसलिए ये हमको नहीं होना चाहिए। तो सैंपल साइज जब छोटा रहता है यानी कि थर्टी रहता है तब हम t test यूज़ करते हैं। उनकी फॉर्मूला देख लीजिए एक बार। t test की जो फॉर्मूला होता है एक्स बार Minus mu and into square of N divided by S. S क्या होता है? स्टैंडर्ड एक्स बार आपको पता होगा, हमने मीन कैलकुलेट कर रहे थे, तीन फार्मूला था, mean median mode central tendency के बारे में, तो वही मीन है, ये सैंपल के मीन होता है और म्यू जो होता है पॉपुलेशन की मीन होता है। एंड एस आपका स्टैंडर्ड डेविएशन, एन क्या होता है? नंबर ऑफ आइटम्स, कितना आइटम्स आपने सैंपल से लिया है, ठीक है, ये होता है आपका एन। तो हम एक एग्जाम्पल के तौर पे समझते हैं, क्योंकि आपको ज़्यादातर क्वेश्चंस में, मतलब एग्जाम में क्वेश्चंस, एक थर्मोमीटर कंपनी है जिन्होंने क्लेम कर रखे हैं कि उनकी जो थर्मोमीटर है, thermometers have a mean average life span जो होता है ट्वेंटी मंथ होता है, यानी कि ट्वेंटी मंथ से पहले मिनिमम ट्वेंटी मंथ वो चलता है, उसके बाद ख़राब हो सकता है, लेकिन मिनिमम उनकी लाइफ एवरेज होता है ट्वेंटी मंथ। उसको हम कंपनी जो क्लेम कर रही हैं वो सही है या गलत है, उसको हम चुनने के लिए हम रैंडमली सेवन थर्मोमीटर लाया है, ठीक है, या हम ऐसे लोग ढूंढे जो कि वही बोरोसिल है, कोई भी कंपनी है उनकी थर्मोमीटर यूज़ कर रहे हैं। तो हमने सेवन सैंपल लाया है। पर्सन वन बोल रहा है कि हमने जो थर्मोमीटर लिए थे वो नाइनटीन मंथ काम किया, उसके बाद ख़राब हो गया। टू बोल रहा है कि हम जो लिए थे वो ट्वेंटी वन मंथ काम किया। पर्सन थर्ड बोल रहा है ट्वेंटी फाइव मंथ, फोर्थ सिक्सटीन, फिर सेवन मंथ, फिफ्थ पर्सन बोल रहा है कि सेवनटीन मंथ काम किया, उसके बाद ख़राब हो गया। एंड सिक्स बोल रहा है कि फोर्टीन मंथ और सेवेंथ बोल रहा है कि ट्वेंटी वन मंथ उनका काम किया। तो उसके बाद हम उसको क्या करेंगे, इस वैल्यू का हम समअप कर लेंगे। क्यों? क्योंकि हमको एवरेज निकालना है। एवरेज क्या होता है, टोटल चीज़ों की समअप कर लेंगे और नंबर ऑफ आइटम्स उसको डिवाइड करना है। तो नंबर ऑफ आइटम्स यानी कि एन यहाँ पर कितना है, सेवन है, ठीक है, क्वेश्चंस में भी यहाँ पर दे रखा है सेवन। तो हमको टोटल वैल्यू वन थर्टी थ्री मिल गया, तो यहाँ पर हमको मीन वैल्यू मिल जाएगा एक्स बार, यानी कि one thirty three divided by seven is equal to nineteen हो गया। तो उसके बाद देखिए हमने क्या करेंगे, x माइनस एक्स बार निकालेंगे। x क्या था, वही पॉपुलेशन जो कितना मंथ लोगों के हिसाब से काम कर रहा है, सैंपल जो सैंपल हमने ड्रॉ किए थे, तो उससे एक्स बार यानी कि ये जो म्यू है सैंपल की जो मीन है उसको हम निकालेंगे। नाइनटीन माइनस नाइन जीरो हो गया, ट्वेंटी वन मंथ काम किया था ये nineteen, twenty one minus nineteen two हो गया, ट्वेंटी फाइव था माइनस नाइनटीन सिक्स हो गया। इस तरीके से आप निकाल लोगे। फिर हम उसको उनकी स्क्वायर निकालना है, x माइनस एक्स बार की स्क्वायर निकालना है। यहाँ पर देखिए जीरो का स्क्वायर जीरो हो जाएगा, टू का स्क्वायर फोर, छः का थर्टी सिक्स, थ्री का नाइन, टू का फोर, फाइव का ट्वेंटी फाइव, ठीक है। अच्छा, तो ये प्लस टू है, टू का होता है फोर, तो उसमें हम समअप करेंगे तो हमको कितना मिल जाएगा, एटी टू, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे हमको स्टैंडर्ड डेविएशंस निकालना है।
और एक चीज़ ध्यान दीजिए, जो क्वेश्चंस में पॉपुलेशंस की मीन ट्वेंटी दे रखा है, यानी कि कंपनी क्लेम कर रहा था कि हमने जितने भी थर्मोमीटर बना रही हैं वो एवरेज ट्वेंटी मंथ अच्छे से काम करेगा, तो इसलिए पॉपुलेशंस मीन जो हो गया वो आपकी ट्वेंटी हो गया, ठीक है। यहाँ पर पॉपुलेशंस मीन। स्टैंडर्ड डेविएशंस हम कैसे निकालेंगे, देखिए स्टैंडर्ड डेविएशंस के लिए फॉर्मूला क्या होता है, आप स्टैंडर्ड डेविएशंस की वीडियो जो है चैनल पर अवेलेबल है, एक बार देख लीजिए। यहाँ पर मैं सिर्फ फॉर्मूला बता देती हूँ। Standard deviation is equal to square root of, सबका स्क्वायर रूट हमको लेना है, summation of x minus x bar, हमने यहाँ पे लिख ला निकाला है summation of x minus x bar जो कि 82 है, ठीक है। उसके बाद एन माइनस सेवन, एन क्या होता है, नंबर ऑफ आइटम सेवन, तो 82 square root of 82 n minus one यानी कि seven minus one equal to eighty two by six, ये आ जाएगा लगभग आपका thirteen point one six, thirteen point, thirteen point six seven, ठीक है, थर्टीन पॉइंट सिक्स सेवन आपका आ जाएगा। उसकी हम स्क्वायर रूट ले लेंगे तो थ्री पॉइंट सेवन आ जाएगा, ठीक है। ये आपकी स्टैंडर्ड डेविएशंस की वैल्यू हो गया। उसके बाद हम निकालेंगे क्या, उसके बाद हम निकालेंगे t test. t test की फॉर्मूला क्या होता है, X bar minus N. X bar आपका सैंपल, सैंपल की क्या हो गया, मीन हो गया, म्यू क्या हो गया, पॉपुलेशन की मीन हो गया, इंटू रूट एन। उसकी हमने मॉड्यूल ले लेंगे। मॉड्यूल हम इसलिए लेते हैं बाकी जो साइन आएगा प्लस ए माइनस ए उसमें उनका कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे हम बात करेंगे X bar minus mu. X bar आपका कितना मिला था, यानी कि सैंपल के जो मीन कितना मिला था, 19 मिला था। म्यू क्वेश्चंस में दे रखे हैं कि वो बोल रहे हैं कि कंपनी बोल रहा है कि 20 मंथ है। तो उसके बाद हम टोटल नंबर ऑफ आइटम्स कितना था, सैंपल आइटम 7 था, डिवाइडेड बाय 3.7 जो कि स्टैंडर्ड डेविएशंस है, है ना। अच्छा, तो उसके बाद हम बात करेंगे 1 इंटू आपको 19 से 20 को माइनस करोगे 1 आ जाएगा, माइनस वन हालांकि आ रहा है लेकिन आपने मॉड्यूल यूज़ किया है तो इसलिए 1 ही होगा। तो इंटू टू पॉइंट सिक्स फाइव हो जाएगा एन स्क्वायर रूट हम जब निकालेंगे 7 की डिवाइडेड बाई 3.7, तो यहाँ पे देखिए आपको मिल रहा है 0.76, ठीक है। आपने जो कैलकुलेट किया, कैलकुलेट करने के बाद आपको वैल्यू मिल रहा है zero point seven one six, zero point seven one six दे रखा है। आपको क्या निकालना है, लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस 1 दे रखा है। एक्चुअली आपको क्या होता है यहाँ पर आपकी जो टेबल होता है, यानी कि एक वैल्यू दे देगा कि लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस में उनका वैल्यू कितना है। देखिए इस तरीके से बुक के अंदर आपको क्या होता है, आ, कोई भी टेबुलेटेड वैल्यू की चीज़ें दे रखा होगा, है ना। आपको point one percent level of significance में क्या चीज़ें, क्या डाटा होना है, ये आपकी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। क्वेश्चंस के अंदर आपको दे देगा कि point one level of significance में उसका वैल्यू कितना रहता है, 3.707, ठीक है। आपने जो कैलकुलेट किया, आपकी कैलकुलेशन से वैल्यू आ रहा है 0.716। तो यहाँ पर कैलकुलेटेड वैल्यू से जो टैबुलेटेड वैल्यू है ये ज़्यादा है, तो इसका मतलब है कि जो आपने जो हाइपोथेसिस लिए थे, नॉल हाइपोथेसिस लिए थे, ये एकदम ट्रू है। ठीक है, उनके कहने के मतलब है कि ये एकदम ट्रू है, तो इसलिए हम इस तरीके से लेके चलेंगे। तो आप पॉइंट वन सिग्निफिकेंस के लिए टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्वेश्चंस में ऑलरेडी आपको यहाँ पर दे देगा पॉइंट वन है या पॉइंट फाइव है, कितने लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस में हमको कैलकुलेट करना है, डाटा ऑलरेडी गिवन रहेगा। आइदर आपको एक टेबल दे देंगे टैबलेटेड फॉर्म में, जैसे मैंने आपको बुक में दिखाया है, नहीं तो आपको क्या होगा क्वेश्चंस में कर्नर में वो दे देगा। ठीक है, तो ये चीज़ हमने बात की है। तो पॉइंट वन आपको टेबल कैसे कैलकुलेट करना है इसके लिए मैं एक अलग सी वीडियो बनाऊंगी, टेबल मतलब कि कैसे दिखना है। ठीक है, अच्छा, तो I hope आज की वीडियो आपको पसंद आ रहा होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, आपके दोस्त के साथ भी शेयर कीजिए। Thank you.